साथ कोरियन स्मार्टफोन कमपनी सैमसंग ने अपने सैमसंग गैलेक्सी अनपैग्ड इवेंट 2020 में मोस्ट अवेटेड स्मार्टफोन सीरीज नोट 20 को लांच कर दिया है जिसमें सैमसंग गैलेक्सी नोट 20 और गैलेक्सी नोट 20 अल्टर शामिल है इन दोनों स्मार्टफोन में 4G और 5G कनेक्टिविटी ऑप्शन्स दिये गए हैं इसके साथ ही कमपनी ने अपने दूसरे डिवाइसिस को भी इंटरनेशनल मार्किट में लांच किया है अगर गैले डिटेल में जानते हैं इन स्मार्टफोन के प्राइस और फीचर्स के बारे में सैमसंग गैलेक्सी नोट 20 सीरीज की प्राइस की बात करें तो गैलेक्सी नोट 20 के 5G वेरियंट के 128GB स्टोरेज मॉडल को यूएस में 999 यूएस डालर यानि लगबग 75,400 रुपे के प्राइ है कंपनी ने गैलेक्सी नोट 25G मॉडल को 128GB और 256GB दो इस टोरेज वेरियंट में लाँच किया है जबकि गैलेक्सी नोट 20 अल्रा 5G को 128GB, 256GB और 512GB स्टोरेज मॉडल में अविलेबल कराए जाएगा वहीं इसके 4G मॉडल को 256GB और 512GB दो वेरियंट में पेश किया गया है गैलेक्सी नोट 20, Mystic Black, Mystic Bronze और Mystic Green तीन कलर ओप्शन्स में अविलेबल होगा जबकि गैलेक्सी नोट 20 अल्रा को Mystic Black, Mystic Bronze और Mystic White कलर भी इनिट्स में खरीदा जा सकेगा ये दोनोई स्मार्टफोन्स 21 अगस्त से सेल के लिए अविलेबल होंगे सैमसंग गैलेक्सी नोट 20 के स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें 2400 x 1080 पिक्सल के स्क्रीन रेजोल्यूशन के साथ 6.7 एच का Full HD Plus Super Amoyled Infinity-O डिस्पले दिया गया है ये स्मार्टफोन सैमसंग Exynos 990 चिपसेट पर काम करता है लेकिन चाइना और यूएस में इस तरी स्नापड़ागन 865 Plus चिपसेट के साथ पेश किया जाएगा फोन में MicroSD Card Slot नहीं दिया गया है और फोटोग्राफी के लिए इसमें LED Flash के साथ Triple Rear Camera सेटप मौझूद है इसमें 12 Megapixel का Primary Sensor, 64 Megapixel का Secondary Sensor और एक 12 Megapixel का Ultra Wide Angle Sensor दिया गया है वही Selfie और वीडियो कॉलिंग के लिए इसमें 10 Megapixel का Front Camera मिलता है और Power Backup के लिए इसमें 4,300 mAh की बैटरी दी गई है जो की 25W Fast Charging Support के साथ आती है वही Samsung Galaxy Note 20 Ultra के Specifications की बात करें तो Galaxy Note 20 Ultra में 6.9 inch का WQHD Dynamic Amoyled Infinity-O Display मिलता है जिसका Screen Resolution 3200 x 1440 Pixel है इसमें 120Hz refresh rate और Corning Gorilla Glass 7 protection मौझूद है इसमें भी Galaxy Note 20 की ही तरह Exynos 990 या फिर Snapdragon 865 Plus चिपसेट दी जाएगी वही फोन में दी गए स्टोरेज को यूर्जर्स, Micro HD कार्ट की मदल से 1 TV तक एक्सपैंड कर सकते हैं और इसमें भी triple rear camera setup photography के लिए दिया गया है लेकिन इसका primary rear camera 108MP का है इसके साथ ही इसमें 12MP का periscopic lens और 12MP का ही ultra wide angle sensor दिया गया है Galaxy Note 20 Ultra में भी 12MP का ही front camera मौजूद है और power backup के लिए इसमें 45W की fast charging support के साथ 4500mAh की बैटरी दी गई है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही बेल आइकन दबा के इस वीडियो को लाइक भी कर दीजे कर दो दीजे